आपका स्वागत है हमारे channel terrace garden with adenium में। आज हम जिस वेजिटेबल के बारे में बात कर रहे हैं, वो है, वह एक EXOTIC VEGETABLE है। वो विदेशी सब्जी है, लेकिन आजकल वो हमारे यहाँ भी बहुत आम हो गई है और अब तो हमारे लोकल मार्केट में भी अवेलेबल होने लग गई है। तो उसका नाम है Zucchini. ये देखिए, ये Zucchini के प्लांट हैं। Zucchini हमारे यहाँ ग्रीन और येलो दो कलर में अवेलेबल है और इसे लगाना भी बहुत आसान है। पहले मैं भी समझता था कि ये बाहर की सब्जी है, विदेशों की सब्जी है, इसको कैसे लगाएंगे। पर मैंने एक आध वीडियो में, पहले किसी वीडियो में देखे मैंने, तो मैंने भी इसे कोशिश करा और देखा कि ये तो यदि हम अपनी छत पे लौकी लगाते हैं, कद्दू लगाते हैं, तो उनमें हमें कितनी कठिनाइयाँ आती है, क्योंकि हम TERRACE पे गार्डनिंग करते हैं। तो उस हिसाब से यदि देखा जाए तो यह उन सभी से लगाना बहुत आसान है। और यदि हम लौकी या कद्दू लगाते हैं तो लौकी और कद्दू वगैरह जो बेल वाली सब्जियां हैं उनमें फ्रूटिंग करीब 70 से 80 दिन में हमें फ्रूटिंग मिलती है। और इसको, इसका प्लांट लगाने के बाद मुझे 35 दिन के अंदर Zucchini हार्वेस्ट करने के लिए मिल गई मुझे। और ये देखिए, ये Zucchini की जो बेल लगाए को मेरे, मैंने 35-38 दिन में इसका फ्रूट तोड़ लिया है। तो इसके लिए हमें क्या सॉइल मिक्स रखना है। सॉइल मिक्स में हमें, क्योंकि यदि कोई भी वेजिटेबल जो हमें 30-35 दिन में फ्रूट दे रहा है और कंटिन्यूस फ्रूटिंग मिल रही है यदि उससे हमको, तो उसकी सॉइल भी हमें हेल्थी बनाना पड़ेगी और उसमें, उसमें कंटिन्यूस कोई ना कोई न्यूट्रिशन मिक्स करना पड़ेगा। तो जो इसकी सॉइल मिक्स बनाएंगे हम, उसमें हमको 30 से 40% कंपोस्ट मिक्स करना है, मतलब 60% करीब 60 से 70% सॉइल।
और थर्टी परसेंट कंपोस्ट लेना है। और यदि हम, यदि हमारी पुरानी, जैसे हम नई सॉइल लेते हैं तो उसमें हम टेन परसेंट सैंड भी मिला सकते हैं। इसके सीड्स हम डायरेक्ट डायरेक्ट पॉट में भी लगा सकते हैं या सीडलिंग ट्रे में लगाकर शिफ्ट भी कर सकते हैं। इसमें देखिए, इसमें भी सभी वेजिटेबल की तरह मेल और फीमेल फ्लावर दोनों होते हैं। तो देखिए, ये जो मेरे हाथ में है, ये मेल फ्लावर है और जिस फ्लावर के नीचे छोटा सा फ्रूट लगा रहता है, वो फीमेल फ्लावर होता है। तो देखिए, इस तरह से हमको जो फीमेल फ्लावर है, उसका पॉलिनेशन कराना है। देखिए, मेल फ्लावर पे जो आप देख रहे हैं येलो येलो, इस पर एक पाउडर जैसा रहता है। उस पाउडर को हमें मेल फ्लावर पे, फीमेल फ्लावर के ऊपर इस तरह से टच कर देना है, या इसे हम पेंट करने वाले छोटे ब्रश की सहायता से भी कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए हमें कम से कम दो या तीन प्लांट यदि हम एक साथ लगाते हैं तो हमें मेल और फीमेल फ्लावर एक साथ मिल जाते हैं। और यदि हम एक ही प्लांट लगाएँगे तो उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि एक साथ ही मेल और फ्लावर, मेल और फीमेल फ्लावर एक साथ ही खिले। तो इस तरह से हमें इसका पॉलिनेशन कराना है। पॉलिनेशन कराने के बाद फ्रूट 10 से 12 दिन में हार्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाता है। और देखिए, जिस तरह से हम इसमें कंटिन्यूस फ्रूटिंग मिलती रहती है हमें इससे, तो उसके लिए हमें इसमें रेगुलर फर्टिलाइज़र भी देना पड़ता है। तो देखिए, हर 10 से 15 दिन, 15 दिनों के आसपास आप इसमें एक बार गुड़ाई कर कर, देखिए इस तरह से आप गुड़ाई करिए एक बार चारों तरफ से, और एक दिन के लिए इसे इसी तरह खुला छोड़ दीजिए। और अगले दिन इसमें 2-3 मुट्ठी कंपोस्ट या गोबर का खाद जो भी अवेलेबल हो, वो 2-3 मुट्ठी डालकर सॉइल में मिक्स कर दीजिए और अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए। और इसमें हर हफ्ते 10 दिन में एक बार जो हमारा लिक्विड फर्टिलाइज़र है, ये तो लिक्विड फर्टिलाइज़र आप सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना सकते हैं, या काउ डंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट जो मैंने पहले वीडियो में कई बार बताया हुआ है, उस तरह से आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर भी 10 से हफ्ते 10 दिन के अंदर वह भी इसमें कंटिन्यू डालते रहना है। अब हम इसमें पॉट साइज़ की बात करें, मैंने तो इसे वैसे 12 इंच के ग्रो बैग में लगाया हुआ है, और यदि हम इसे 15 से 18 इंच के ग्रो बैग में लगाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और वाटरिंग, वाटरिंग हमें इसमें रेगुलर करते रहना है, करना है इसमें वाटरिंग हमें, क्योंकि इसकी जो लीव्स हैं, ये जो इसके स्टेम वगैरह हैं, उसमें वाटर ज़्यादा स्टोर नहीं रहता है। जो इसके जो लीव्स भी दिख रही हैं इसकी आप देख रहे हैं, ये लीव्स भी एक पाइप की तरह है और इसमें ज़्यादा वाटर स्टोर नहीं रहता है, इसलिए हमें इसमें सॉइल में मॉइस्चर मेंटेन करके रखना रहता है। और अब ये देखिए।
करीब करीब पैंतीस से अड़तीस दिन हुए हैं मुझे प्लांट लगाए को, और अब ये Zucchini मेरी तोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। और देखिए इसको हार्वेस्ट करना भी बहुत आसान है। देखिए Zucchini को हल्का सा पकड़ के आप हल्का सा घुमाएंगे आप तो Zucchini टूट जाएगी। ये देखिए, ये मेरा बेटा देखिए इसे हार्वेस्ट कर रहा है। ये, ये देखिए इसने इसको घुमाया तो ये बहुत आसानी से टूट जाती है। बाकी अब यदि हम लौकी या गिलकी को वो इतनी आसानी से उसके, उसके लिए हमें नाइफ वगैरह की सहायता लेना ही पड़ती है। तो ये देखिए, ये आज मैंने Zucchini आज ही हार्वेस्ट करी है। तो Zucchini आप भी ज़रूर अपने गार्डन में लगाइए, और यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.